कुंडली जानती है आपके राज, कुंडली बताए क्या क्या करें कामकाज। कुंडली पहना सकती है सिर पे ताज, कुंडली जानती है कब गिर सकती है गाज। कुंडली बचा सकती है आपकी लाज, कुंडली के पास है हर मर्ज का इलाज। घबराए नहीं, धर्मगुरु Dr. Sanjay R Shastri के पास है ऐसी हर समस्या का समाधान। 30 साल के अनुभवी वेद विज्ञानी, प्रकांड ज्योतिष और आध्यात्मिक डॉक्टर शास्त्री के पास हैं ऐसे अचूक उपाय जिनसे आप पा सकते हैं नया जीवन। कुंडली जानती है आपके राज, कुंडली बताए क्या क्या करें कामकाज। कुंडली पहना सकती है सिर पे ताज, कुंडली जानती है कब गिर सकती है गाज। कुंडली बचा सकती है आपकी लाज, कुंडली के पास है हर मर्ज का इलाज। घबराए नहीं, धर्मगुरु Dr. Sanjay R Shastri के पास है ऐसी हर समस्या का समाधान। 30 साल के अनुभवी वेद विज्ञानी, प्रकांड ज्योतिष और आध्यात्मिक डॉक्टर शास्त्री के पास हैं ऐसे अचूक उपाय जिनसे आप पा सकते हैं नया जीवन।
जय श्री कृष्ण, जय श्री राधे। दर्शकों, मैं Dr. Sanjay R Shastri अपने YouTube channel, Facebook page Dr. Sanjay R Shastri में आपका स्वागत करता हूं। दर्शकों, आप सभी की बड़ी इच्छा है कि मई महीने में आपके साथ क्या होने वाला है और कैसा रहेगा 2023 मई का, और स्पेशली मिथुन राशि वालों के लिए। जेमिनाई, आपके राशि के स्वामी मिथुन बुध हैं और इनका अपना रंग ग्रीन यानी कि हरा कलर है। आपके लिए एक ग्रह गोचर पर आधारित जो आपके नाम राशि है उस पर मैंने प्रेडिक्शन किया है। जो गोचर मिथुन राशि वालों के लिए कैसा लेके आ रहा है, आपके लिए व्यापार, विवाह, नौकरी, विद्या, ये सब कुछ, स्वास्थ्य, पारिवारिक दृष्टि से और आपका सामाजिक दृष्टि से कैसा समय रहेगा मई का मिथुन राशि वालों के लिए, इस पर मैं चर्चा करूंगा। साथ ही साथ आपसे एक विशेष आग्रह करूंगा कि अगर आप मेरे वीडियो कभी आप देख रहे हैं तो कृपया कमेंट बॉक्स में दो नाम जरूर लिखिएगा, जय श्री कृष्ण, जय श्री राधे। ये दो नाम आपके जीवन की दिशा और दशा दोनों बदलने वाली है। साथ ही साथ अगर आप पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और हाँ, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक जरूर करिए और ना पसंद आए तो अनलाइक भी करिए। कनेक्टेड रहिए मुझसे और क्या पता आपके एक शेयर मात्र से आपके फ्रेंड फैमिली कुछ इसे देखे और अपने जीवन को बदल ले। इसी भाव से इस वीडियो को हम लोग बना रहे हैं और मिलजुल करके काम करेंगे टीम वर्क की तरह।
कहा जाता है कि कर भला तो हो भला। अगर हम अच्छा करेंगे, दूसरे तक अच्छी बातों को पहुंचाएंगे तो हमारे जीवन में भी अच्छा होगा। तो दर्शकों, बिना बात गंवाए समय को हम लोग अपने मेन विषय पर आ जाते हैं। मिथुन राशि वाले के लिए मई महीना, मिथुन और मई, ये महीना आपके लिए इस वर्ष का सबसे उत्तम महीना माना जाएगा, क्योंकि आपके लग्न में ग्रह गोचर के अनुकूल जो मैंने कुंडली बनाई है उसमें लग्न में ही मंगल और लग्न में ही चंद्रमा, मिथुन राशि के ही चंद्रमा है। चंद्रमा आपके मानसिक रूप से बड़ा स्ट्रांग बनाने वाले हैं, मन से आप बड़े पॉजिटिव बनने वाले हैं, मन आपका शांत होगा। बहुत दिनों से बनता बिगड़ा हुआ काम आपका बनता हुआ दिखाई देगा। अगर आप किसी असमंजस में आज तक फंसे हुए थे तो अचानक आपको रास्ता दिखने लगेगा और कॉन्फिडेंस से आप भरे मिलेंगे। साथ ही साथ लग्न में मंगल का आना 15 मई से पहले पहले आपके लिए अगर कोई जमीन से रिलेटेड किसी तरह का काम आपका था वो बहुत अच्छा होने वाला है। साथ ही साथ हेल्थ में बरसों से ब्लड से रिलेटेड बीमारी जो आ रही थी या कुछ तरह का ब्लड प्रेशर था, शुगर था, किसी तरह का या कोलेस्ट्रॉल इत्यादि की परेशानी थी, उसमें सुधार देखने को मिल रहा है। लेकिन 15 मई के बाद मंगल गोचर में नीच राशि के परिवर्तन कर जाएंगे और मंगल नीच राशि यानी कि कर्क राशि में जब जाएंगे तो 15 मई के बाद फिर भी थोड़ा सा आपको हेल्थ से रिलेटेड ध्यान रखना चाहिएगा, क्योंकि अगर आप बीपी से, शुगर से और कोलेस्ट्रॉल की बीमारियों से परेशान चल रहे हैं तो आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा। क्या रखना होगा? स्पेशली आपको योगा, प्राणायाम, समय से आहार व्यवहार की शुद्धता आपको विशेष रखनी होगी, जिससे आपका सेहत अच्छा होगा। अब हम लोग बात करते हैं आपके चार ग्रहों का समागम इनकम स्थान में मेष राशि का ये प्रबल योग बनाता है। जैसे मैंने कहा था, मिथुन मई 2023 ये सबसे बढ़िया महीना आपके लिए रहने वाला है। ये चार ग्रह इनकम स्थान में बैठ करके चारों तरफ से आपके इनकम के आय के दरवाजे खोल रहे हैं। यहाँ पर बृहस्पति का अपना पोजीशन बहुत स्ट्रांग है, जो ये बताते हैं कि इस महीने में आपका इनकम का साधन बनेगा। धार्मिक यात्राएं आपकी बड़ी अच्छी होंगी। परिवार में आपका एक मान प्रतिष्ठा, समाज में मान प्रतिष्ठा बढ़ेगा। आपके रिश्तेदार आपको बड़े आ, मतलब प्रेम भरे नज़रों से देखेंगे और आपका बड़ा सम्मान करेंगे। साथ ही साथ आपकी प्रतिष्ठा समाज में एक अच्छी प्रतिष्ठा बनने वाली है। सूर्य आपको नेम फेम यश मान प्रतिष्ठा देने वाले हैं। पिता पक्ष से आपका सम्मान, आपका प्रेम, बरसों से अगर परिवार में कोई क्लेश था, माता पिता के साथ भी अगर विचार नहीं मिल रहे थे तो ये बहुत बेहतर दिख रहा है। साथ ही साथ पिता पक्ष से एक बहुत बड़ा फाइनेंशियल सपोर्ट मिल रहा है आपको और मेंटली सपोर्ट मिल रहा है। पैतृक सुख आपको, पैतृक संपत्ति का सुख भी प्राप्त हो रहा है। ये सब कुछ आपको सूर्य इनकम स्थान में बैठ के देने वाले हैं। बुध आपको वहां पर डिसीजन देने वाले हैं, अच्छा डिसीजन, क्योंकि बुध आपके सुख स्थान का और साथ ही साथ आपके लग्न का कारक है और लग्नेश और चतुर्थेश होकर के बुध इनकम स्थान में बैठे हैं, तो माता पिता के साथ संबंध अच्छे हो रहे हैं, माँ के तरफ से आपको बड़ा सपोर्ट मिल रहा है, साथ ही साथ आपका आत्मविश्वास बढ़ रहा है। दूसरी चीज, शनि आपके भाग्य स्थान में विराजमान है अपने ही घर में। शनि भाग्य में आना, अगर आप बरसों से विदेश की तैयारी कर रहे थे और आपको वीजा इत्यादि नहीं लग रहा था, तो पश्चिम मुल्कों के लिए वीजा की संभावना आपकी बढ़ रही है। पश्चिम मुल्क में अगर आप जाना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा योग बन रहा है मिथुन राशि वालों के लिए इस मई महीने में। अगर आप रुके हुए हैं तो मैं कहूँगा कि आप मई महीने में ज़रूर वीज़ा से रिलेटेड काम को तैयारी करिए और आपका 99% संभावना है कि आपका वीज़ा लगे और आप बाहर आ जाए। इसके साथ शनि का भाग्य स्थान में आना, कुछ लोगों के साथ आपके अच्छे संबंध भी बनेंगे जो व्यापार को बढ़ाएगा। व्यापार बढ़ा करके आप अच्छा कर पाएंगे, दिख रहा है। शुक्र का अपने ही घर में व्यय स्थान में बैठना और पंचमेश होकर के आपके साथ, पंचमेश होकर के शुक्र पंचमेश और व्ययेश होकर के अपने ही घर में बैठे हैं, तो निश्चित रूप से विद्यार्थी वर्ग के लिए भी इस समय बहुत अच्छा होगा। तो अगर मैं आपसे बात करूं कि मई महीना मैं देख रहा हूं विद्यार्थी के लिए बहुत अच्छा है, व्यापारी के लिए बहुत अच्छा है, एक संतान अपने माता पिता के प्रति जो व्यवहार रखना चाहते हैं वह अच्छा, बरसों से बिगड़ा काम बनता हुआ दिख रहा है। साथ ही साथ मैंने कहा कि मंगल आपके हेल्थ पर असर डालने वाले हैं, उसके लिए आपको लाल वस्तुओं का दान करना चाहिए। लाल चीज का दान जरूर करना चाहिए। लाल टमाटर, लाल एप्पल, लाल कपड़ा, लाल कोई भी चीज़ आप लाल वस्तु मंगलवार के दिन हनुमान जी को जरूर चढ़ा के आइए, आपके लिए अच्छा होगा। इसके साथ इस महीने में लकी कलर आपके लिए सबसे लकी कलर जो हो सकते हैं, सबसे अच्छा सफ़ेद कलर होगा और ब्लैक कलर, दो कलर आपके लिए लकी कलर होंगे। लकी दिन आपके लिए बुधवार और शनिवार, ये दोनों लकी दिन होंगे। और साथ ही साथ आपके लिए लकी नंबर थ्री और नाइन, ये दोनों लकी नंबर होंगे आपके लिए। इस नंबर पे आप काम कर सकते हैं। ऐसे ही मेरे वीडियो को आप शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए और लाइक जरूर करिए। और मैंने कहा था कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्ण, जय श्री राधे जरूर लिखिए। नमस्कार।